Hello guys, welcome to my channel letscrackjudiciary. So guys, आज की video में हम पार्ट टू यानी कि Haryana urban act 1973 को कंप्लीट कर लेते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेक्शन थर्टीन से। देखिए सेक्शन थर्टीन के आगे आप लिख सकते हैं prelim plus mains question. Thirteen अगर मैं कहूँ पूरे Haryana urban act का सबसे इम्पोर्टेंट सेक्शन है तो गलत नहीं होगा। प्रीलिम का बनता ही बनता है, अगर चार भी क्वेश्चन आते हैं तो एक थर्टीन में से ज़रूर आएगा। देखिए मैंने आपको जब राजस्थान का टेनेंसी का एक्ट करवाया था, मैंने आपको एक बात बताई थी कि क्या-क्या ग्राउंड्स होते हैं। हालांकि वहाँ बहुत ज़्यादा ग्राउंड्स डिस्कस हैं, उतने यहाँ पे नहीं हैं, ठीक है। और एक राजस्थान वाले ही एक्ट, टेनेंसी एक्ट में एविक्शन का अलग था और पोजेशन, लैंडलॉर्ड्स, पोजेशन अगर लेता है टेनेंट से, रिकवरी करवाता है तो वो अलग था। इसमें थर्टीन में ही दोनों चीज़ें सब सेक्शन के रूप में आ गई हैं, तो इसीलिए ये थोड़ा सा बड़ा सेक्शन भी है और इम्पॉर्टेंट भी है। एक एक सब सेक्शन को हम अच्छी तरह लेंगे, पर मैं आपसे बोलूँगी कि आप इस सेक्शन को तकरीबन एक दिन छोड़ छोड़ के, मतलब इस एक्ट को आप रिवाइज़ कर रहे हैं तो इस सेक्शन को थोड़ा सा ज़्यादा इम्पोर्टेंस दीजिएगा। जब आपको यूँ पता है कि एक सेक्शन में से ये क्वेश्चन आने के काफ़ी ज़्यादा चांस हैं, तो क्यों ना उसे बहुत अच्छी तरह किया जाए, है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं एविक्शन ऑफ टीनेंट्स। देखिए इविक्शन ऑफ टीनेंट दो चीज़ों में इसमें बोलता है, या तो आपको टीनेंट को एविक्ट करवाना है उसके, अ, कुछ ऐसी पर्पसेस, यानी कि वो कुछ ऐसे वहाँ पे काम एक्ट वगैरह कर रहा है, मिसयूज़ कर रहा है उनसे, ठीक है। दूसरी चीज़ आपको खुद के लिए यूज़ के लिए चाहिए, ठीक है, पोजेशन चाहिए, तो इस तरह से आप टीनेंट को एविक्ट करवा सकते हैं, है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट में सबसेक्शन में कहता है टीनेंट जो है पोजेशन में, उसको आप केवल इस एक्ट के, जो इस सेक्शन के सॉरी प्रोविजंस के अकॉर्डिंग ही एविक्ट करवा सकते हैं, अदरवाइज वो एविक्ट नहीं हो सकता। तो फर्स्ट सबसेक्शन कहता है रूल के बारे में, इनका सेक्शन नंबर सबसेक्शन नंबर याद रखिएगा। सबसेक्शन टू में कहता है कि लैंडलॉर्ड जो है एविक्ट करवाना चाहता है टेनेंट को, तो वो एक एप्लीकेशन डालेगा किसके पास, अथॉरिटी तो पूरे एक्ट में एक ही है, कंट्रोलर के पास, कि मुझे इसे निकलवाना है, एविक्ट करवाना है, तो ये एप्लीकेशन में वो डालेगा, लिखेगा, ठीक है। और कंट्रोलर क्या करेगा, सबसे पहले जो हमारा टीनेंट है उसको अपॉर्चुनिटी देगा सुनने की अगेंस्ट द एप्लीकेशन कि आपको ये लैंडलॉर्ड निकलवाना चाहता है और आपको क्यों ना निकाला जाए, ठीक है, showing cause against the application. तो क्या-क्या ग्राउंड हैं जिस पे वो एप्लीकेशन डालता है, कौन, लैंडलॉर्ड। तो तेरह दो में पाँच ग्राउंड हैं, ठीक है, एक एक को लेते हैं। देखिए सबसे पहले वही कि रेंट पे नहीं किया, ठीक है, तो रेंट पे नहीं किया, tenant has not paid और tendered the rent due from him, ठीक है, उसने रेंट पे नहीं किया है और जो एग्रीमेंट हुआ था, डेट थी, उसके पंद्रह दिन बीत चुके हैं लेकिन इसने रेंट नहीं पे किया है लैंडलॉर्ड को। या सपोज एग्रीमेंट नहीं है तो अगले महीने की लास्ट डे जो है मंथ का, उसको पे नहीं किया है उस तक, ठीक है, यानी कि पंद्रह दिन तो हो गया कि एग्रीमेंट से, जहाँ पे एग्रीमेंट ही नहीं है तो पंद्रह दिन वाली कंडीशन तो लगेगी नहीं, तो नेक्स्ट मंथ, क्योंकि आपको पता है ना कि एक महीने का एडवांस लिया जाता है ना, मतलब ये नहीं कि आप रह लिए और बाद में दे रहे हो, आप पहले देंगे किराया उसके बाद पूरा महीना रहते हैं। तो वही ये बात कर रहा है नेक्स्ट मंथ की लास्ट डे हो चुका है, आपने रेंट नहीं दिया है, तो तीन वर्ड्स में करें तो रेंट नॉट पेड, ठीक है। प्रोवाइडेड, अब आ गई दो condition, provided, provided further. Provided कहता है टीनेंट है within a period of fifteen days of the, यानी कि एप्लीकेशन डली डली थी कंट्रोलर पे, अब हियरिंग स्टार्ट हो गई, उसके पंद्रह दिन तक, पंद्रह दिन के अंदर अंदर भी वो जो रेंट है वो पे कर सकता है, लेकिन आठ परसेंट का उसको जो है, जो रेंट है उस पे देना पड़ेगा, मतलब ज़्यादा देना पड़ेगा, इंटरेस्ट लग जाएगा आठ परसेंट का, इंटरेस्ट की बात करता है, ठीक है। और वो फिर कौन अलाउ करेगा, कंट्रोलर। और ये मान लिया जाएगा कि भाई टीनेंट ने पे कर दिया है डेट वाइज, यानी कि जो उसकी रेंट पे करने की डेट थी उसके अकॉर्डिंग उसने दे दिया है। तो ये आठ परसेंट वाला प्रोवाइजो में याद रखना। प्रोवाइडेड फर्दर कहता है लैंडलॉर्ड जो है उसको, जो लैंडलॉर्ड है वो क्या क्लेम नहीं कर सकता रेंट को, जो यानी कि बाद में एरियर्स ऑफ रेंट वगैरह हैं, तो एप्लीकेशन डली, ठीक है, उसके तीन साल के बाद अगर आप ये जो रेंट है, एरियर्स ऑफ रेंट होता है, जो आपने जिस चीज़ पे एप्लीकेशन डाली थी कि इसने पे नहीं किया, तो एरियर्स ऑफ रेंट वो वाला हो गया, ठीक है। जैसे मान लो एक महीना का रेंट नहीं दिया था या आपने एप्लीकेशन डाली है, तो उसके तीन साल के अंदर अंदर आपको क्लेम करना पड़ता है, किसे, लैंडलॉर्ड को, ठीक है। तो दो कंडीशन हो गई। सेकंड फिर पॉइंट, पहला हो गया रेंट पे नहीं किया, सेकंड हो गया कि टीनेंट ने बिना लैंडलॉर्ड की रिटर्न कंसेंट, ध्यान देना रिटर्न, ठीक है, ओरल नहीं, रिटर्न कंसेंट के बिना अपने राइट को, यानी कि जो टीनेंट ने किराए पे लिया था वो जो अधिकार था उसका, वो किसी और को दे दिया, यानी कि सबलेट कर दिया, ठीक है। बी या और बी उस बिल्डिंग या रेंटेड लैंड को किसी और पर्पज के लिए यूज़ किया जिसके लिए उसने लिया था, उसके अलावा उसने किसी और पर्पज के लिए यूज़ किया तो क्या हो जाएगा, ग्राउंड हो जाएगा एविक्शन का, ठीक है। थर्ड पॉइंट कहता है मिसयूज़ कर दिया, यानी कि ऐसी चीज़ वहाँ पे ऐसा काम कर दिया कि जो बिल्डिंग या रेंटेड लैंड की यूटिलिटी वैल्यू थी, जो उसकी आ, उस बिल्डिंग की वैल्यू थी वो अफेक्ट हो गई उसके काम से, ठीक है, मिसयूज़ कर दिया। फोर्थ में वहाँ पे न्यूसेंस क्रिएट कर रहा है, ठीक है, मान लो रात को बहुत ज़्यादा तेज़ तेज़ गाने वाने बजा रहा है या जो भी इस तरह के काम जिससे जो और बिल्डिंग में रह रहे हैं उन्हें असुविधा होती है, है ना, या रात को मान लो मियाँ बीबी के झगड़े ही हो रहे हैं वहाँ पे, है ना, तो न्यूसेंस क्रिएट होगी क्योंकि जो दूसरे बिल्डिंग में रहने वाले लोग हैं वो उसके लैंडलॉर्ड को बोलेंगे कि भैया ये तो ऐसे ऐसे हमें रात को नींद, हम सो भी नहीं पाते हैं और ये न्यूसेंस क्रिएट कर रहा है, लड़ाई झगड़े हो रहे हैं और रात को काफ़ी तेज़ गाने वाने बजते हैं, तो ये सब जो एक्ट है ये न्यूसेंस में आता है, ठीक है। लास्ट इसका यानी कि सेकंड का लास्ट है कि नॉन यूज़र, देखो मैंने एक वर्ड में बताया, थर्ड को मिस यूज़ में, फोर्थ को न्यूसेंस में लिख लेना, फिफ्थ को नॉन यूज़र, यानी कि हिल स्टेशन से अलग कोई जगह पे आपने कोई ली थी बिल्डिंग, मतलब कि आपने किराए पे लिया था टीनेंट ने, और चार महीने तक बिना कोई वाजिब कारण आप वहाँ पे रह नहीं रहे हैं तो ठीक है, तो पांच चीज़ें हो गई। अब इसमें कुछ बातें हैं, देखो कंट्रोलर जो है ऑर्डर करेगा टीनेंट को कि जो ये आप चार महीने से नहीं रहे हैं तो ऐसा कीजिए आप ये पोजेशन लैंडलॉर्ड को, जो बिल्डिंग का या रेंटेड लैंड का, लैंडलॉर्ड को दे दीजिए, ठीक है। और अगर वो सेटिस्फाई नहीं होता है किससे, एप्लीकेशन से, तो वो रिजेक्ट भी कर सकता है। कौन, कंट्रोलर। किसकी एप्लीकेशन, किसकी डली है टू में, लैंडलॉर्ड की। प्रोवाइडेड आगे भी है प्रोवाइडेड, सॉरी ये प्रोवाइडेड नहीं था, ये फिफ्थ का ही आगे पार्ट था कंट्रोलर का। प्रोवाइडेड कहता है कंट्रोलर जो है टीनेंट को एक रीजनेबल टाइम देगा, ठीक है, तीन महीने तक का, कि जो लैंडलॉर्ड को बिल्डिंग का या रेंटेड लैंड का पोजेशन दे दे, ठीक है। तो ये हमारा सेकंड कंप्लीट हो गया, एप्लीकेशन डली, पांच ग्राउंड हमने पढ़े। अब आता है थर्ड का, ये है पोजेशन की रिकवरी के लिए, यानी कि लैंडलॉर्ड को अब अपने काम के लिए वो बिल्डिंग या रेंटेड लैंड चाहिए। सेकंड में तो हमने टीनेंट के करे कि उसने कुछ एक्ट किया, मिसयूज़ किया, नॉन यूज़ किया, न्यूसेंस किया, रेंट पे नहीं किया। इसमें है कि अब उसको चाहिए लैंडलॉर्ड को, ठीक है, डिफ्रेंशिएट करना इस सब सेक्शन को। तो लैंडलॉर्ड को अगर टीनेंट से चाहिए तो वो किस तरह की एप्लीकेशन डालेगा कंट्रोलर पे, क्या-क्या जो रीज़न है किन किन पे वो ले सकता है, तो ये चीज़ लिखी है थर्ड में। तो थर्ड का ए है, ये ए में है रेसिडेंशियल बिल्डिंग, ठीक है, और उसका फिर पार्ट है फर्स्ट, ठीक है, यानी कि लैंडलॉर्ड को चाहिए और उसके ए में रेसिडेंशियल बिल्डिंग है। ये पॉइंट्स मैं इसलिए थोड़ा एम्फेसाइज कर रही हूँ, प्रीलिम में डायरेक्ट पूछ लेते हैं तो आपको इसीलिए पता होना चाहिए, नहीं तो आप कर दोगे थर्ड का वन, थर्ड का वन नहीं, थर्ड के ए का वन। तो थर्ड का ए डील करता है रेसिडेंशियल बिल्डिंग से। उसमें फर्स्ट कह रहा है उसे अपने ऑक्यूपेशन, यानी कि उसको कोई काम, अब वो बिल्डिंग कौन सी है, रेसिडेंशियल बिल्डिंग, ध्यान रखना, अपने काम के लिए चाहिए, ऑन ऑक्यूपेशन के लिए, ठीक है, और उसकी उसी अर्बन एरिया में कोई और रेसिडेंशियल बिल्डिंग नहीं है, तो इसीलिए उसको अब अपना वो जो, अ, बिल्डिंग है वो वापस चाहिए। तो ये कहता है फर्स्ट में, ठीक है। सेकंड में कहता है थ्री, थर्टीन का थ्री का ए का सेकंड, ये कहता है कि उसे कोई, अ, जैसे कंसल्टिंग रूम वगैरह बनाना है, उसका बेटा है वहाँ उसे प्रैक्टिस करनी है एज अ लॉयर, आर्किटेक्ट और चार्टेड अकाउंटेंट, ठीक है, रजिस्टर्ड प्रैक्टिशनर, ये कुछ एक्ट लिख दिए हैं, जैसे पंजाब मेडिकल रजिस्ट्रेशन एक्ट में, Punjab Ayurvedic Unani practitioners act 1963, Punjab homeopathic practitioner act में, तो इनके अंदर जो है उसको, अ, अपने बेटे के लिए प्रैक्टिस के लिए चाहिए, या उसके बेटे की अब शादी हो चुकी है तो उसको अलग घर चाहिए, रेसिडेंस के लिए चाहिए। तो इन केसेस में क्या करेगा, वो कंट्रोलर के पास जाएगा और बोलेगा कि टीनेंट से मुझे पोजेशन चाहिए, ठीक है। और प्रोवाइडेड यहाँ पे पढ़ लेते हैं कि जो वो उसका बेटा है उसका उसी अर्बन एरिया में कोई और बिल्डिंग ऑक्यूपेशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर और बिल्डिंग है तो कोर्ट कह देगी कि आप वहाँ अपना प्रैक्टिस वगैरह कर सकते हैं, इसीलिए प्रोवाइजो लिख दिया है। नेक्स्ट है third point, first second, first खुद के लिए, सेकंड बेटे के लिए, third it was left to the tenant for use as a residence, ठीक है, अब उसे वहाँ पे रहना है, ठीक है। फर्स्ट सेकंड में हमने ऑक्यूपेशन का किया, अब उसे रहना है, तो by reason of his being in the service और एम्प्लॉयमेंट ऑफ द लैंडलॉर्ड, कि या तो कारण क्या है उसकी, मान लो एम्प्लॉयमेंट सीज हो चुकी है, अब वो नौकरी में नहीं है, ठीक है, इस तरह की चीज़ है। It was let to the tenant, यानी कि टीनेंट की जो लैंडलॉर्ड के सर्विस में वो था पहले, ठीक है, मतलब उसने इसीलिए दिया था कि ये मेरे अंडर जो है काम कर रहा है, ऑक्यूपेशन में है मेरे अंडर, और वो जो चीज़ है अब सीज हो चुकी है, क्या उस ऑक्यूपेशन या एम्प्लॉयमेंट। तो ये ध्यान रखना, मैंने पहले नहीं बताया आपको, ये किसकी है, टीनेंट की। It was let to the tenant for use as a residence by reason of his being in the service or employment of the landlord. ठीक है, लैंडलॉर्ड के सर्विस में वो टीनेंट था, ठीक है, और ये सीज हो चुकी है तो दिया ही इस पर्पज के लिए था, तो वहाँ पे वो मांग सकता है क्या, पोजेशन। प्रोवाइडेड कहता है जहाँ पे टीनेंट इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के तहत वर्कमैन था और उसको वहाँ के किसी प्रोविजन को कंट्रावीन करते हुए लायबल ठहराया था, तो आप उसको एविक्ट नहीं करवा सकते। कब तक? जब तक कॉम्पिटेंट अथॉरिटी डिसमिजल के ऑर्डर नहीं दे देती। ठीक है, फोर्थ है टीनेंट का ऑलरेडी पोजेशन है, ठीक है, tenant has already in his own possession a residential building और subsequently acquires possession of such a building reasonably sufficient for the requirement in the, यानी कि उसी अर्बन एरिया में उसका खुद का पोजेशन जो है किसी बिल्डिंग का है, रेसिडेंशियल बिल्डिंग का, तब वो एविक्ट करवा सकता है, ठीक है, उसी अर्बन एरिया में। और फिफ्थ लास्ट पॉइंट है कि जो लैंडलॉर्ड है वो आर्म्ड फोर्सेस में था और अब उसे फैमिली के किसी ऑक्यूपेशन के लिए चाहिए और प्रिस्क्राइब्ड अथॉरिटी से सर्टिफिकेट चाहिए, ठीक है, रेफर टू जो भी इंडियन सोल्जर्स एक्ट के तहत उसको मतलब सर्टिफिकेट दे दिया गया है कि दैट ही वॉज, मतलब वो वहाँ पे काम कर रहा था। तो ये चीज़ इसमें है कि मेन आप याद रखना आर्म्ड फोर्सेस में ही is a member of armed forces of the union of India, ठीक है, और उसे अब ऑक्यूपेशन के लिए चाहिए तो वो सर्टिफिकेट वहाँ से, कहाँ से, उनकी जो जहाँ वो सर्विस में है वहाँ से ला, ला सकता है वो सर्टिफिकेट और बता सकता है कि उसके जो फैमिली मेम्बर हैं ऑक्यूपेशन उसकी फैमिली को वहाँ पे करना है, ठीक है। तो फैमिली को एक्सप्लेनेशन में डिफाइंड किया है कौन कौन है, तो लैंडलॉर्ड के जो रिलेशन में जो उस पर डिपेंडेंट हैं वो सभी फैमिली में आ गए। तो पाँच हमने किए सेकंड में और इसमें किए तेरह के एक के ए में, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट हमारा चल रहा था, ध्यान देना ये चीज़, कंफ्यूज मत होना।
ये हमारा पहले चल रहा था तीन के ए के एक में, यानी कि three A one, one two three four five, ठीक है, पाँच हो गए थ्री के थर्टीन के थ्री के ए में, ध्यान रखना। अब है थर्टीन का थ्री का बी, वो कौन सी थी? रेसिडेंशियल। ये कौन सी है? रेंटेड लैंड, ठीक है। रेंटेड लैंड है, हमने टू एफ में पढ़ा, मेनली किसके लिए? बिजनेस ट्रेड के लिए जो दी जाती है। तो इस लैंड के तहत कहा है अगर लैंडलॉर्ड को खुद के यूज़ के लिए चाहिए, if he requires it for his own use is not, यानी कि उसकी कोई अर्बन एरिया में कोई और बिल्डिंग ना हो, ठीक है। ओन यूज़ हम पहले भी पढ़ चुके हैं, लेकिन वो रेसिडेंशियल में था, ये रेंटेड लैंड में है, बस इतना डिफरेंस है। सी में कहता है कि in the case of building और रेंटेड, अब दोनों ले लिया, बिल्डिंग भी है और बिल्डिंग किसके लिए, रेसिडेंशियल नॉन दोनों हो सकती है, रेंटेड लैंड है। अगर उसे if he requires it to carry out any building work, ठीक है, at the instance of the, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट या लोकल अथॉरिटी ने उसको बोला है भाई ये जो है डेवलपमेंट आप इम्प्रूवमेंट वगैरह करेंगे उस चीज़ के लिए उसे चाहिए, तो वो भी यहाँ पे आ सकती है। लेकिन वो जो इम्प्रूवमेंट वगैरह है उसकी कंडीशन है क्योंकि वहाँ पे वो ज़रूरी है, क्योंकि वो बिल्डिंग अनसेफ है, अनफिट है रहने के लिए, ठीक है। प्रोवाइजो है, provided that where the tenancy is for a specified period, कि मान लो टीनेंसी जो थी एक फिक्स पीरियड के लिए थी जो लैंडलॉर्ड और टेनेंट के बीच में एग्रीमेंट हुआ था, तो लैंडलॉर्ड जो है वहाँ पे एविक्शन के लिए नहीं करवा सकता before the expiry of that period which specified जो पीरियड था एग्रीमेंट में। एक्सेप्शन याद रखना ए के वी, कौन सी, मेंबर ऑफ आर्म्ड फोर्सेस वाली, वो आप ध्यान रखेंगे, बाकी सब पे लागू होगा, अप्लाई होगा। प्रोवाइडेड फर्दर है, एक और प्रोवाइजो ले लिया, जहाँ पे landlord has obtain possession of residential या फिर rented land under the provision first sub clause first में, ठीक है, और ए और बी यानी कि ए के फिफ्थ में, यानी कि मेंबर फर्स्ट में क्या था, ऑक्यूपेशन के लिए था, है ना, ऊपर पढ़ के आए। और सब क्लोज वी ए का क्या है, आर्म्ड फोर्सेस में, और बी कौन सा है, रेंटेड लैंड में, अभी हम पढ़ के आए हैं। इनके अंदर he shall not be entitled to apply again, तो दोबारा जो है आपने एक बार करवा लिया उसको आप दोबारा जो है एंटाइटल्ड नहीं है क्या एविक्शन यानी कि पोजेशन आपको दोबारा चाहिए तो वो आप दोबारा इस लैंड और बिल्डिंग का नहीं करवा सकते। एक बार आपने यहाँ पे पोजेशन इन सेक्शंस के तहत लिया है, अब दोबारा आप एंटाइटल्ड नहीं हो for the possession of any other building और rented land of the same class, ठीक है, यानी कि आप दोबारा रीज़न नहीं दे सकते कि मेंबर ऑफ आर्म्ड फोर्सेज है अब ये बिल्डिंग चाहिए, क्योंकि आप एक बार उसको एक ही बार यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। प्रोवाइडेड फर्दर, अब कह रहा है आगे एक और बात, लैंडलॉर्ड ने ऑब्टेन्ड किया है बिल्डिंग का पोजेशन, किस किस में देखो, sub section, sub clause two of clause A, क्या था, बेटे के लिए चाहिए था। He shall not be entitled to apply again. अब यही बात जो हमने ऊपर प्रोवाइडेड फर्दर में पढ़ी उसी को आगे कह रहा है कि वहाँ पे जहाँ पे बेटे के लिए दी वहाँ पे दोबारा आप उस चीज़ को यूज़ सेम अर्बन एरिया में यूज़ उस एंटाइटल्ड नहीं है, ठीक है, उसी सेम सन के लिए। यानी कि मान लो आपके दो बेटे हैं, एक के लिए आपने भाई उसके ऑक्यूपेशन के लिए चाहिए तो आपने एक बिल्डिंग का वो एविक्ट करवा के, एविक्ट नहीं कहेंगे, ए में है वो आ, मतलब रिकवरी पोजेशन की, ठीक है, तो वो आपने एक लड़के के लिए करवा लिया, सेम सन के लिए आप नहीं करवा सकते। दूसरा अगर आपका बेटा है तो आप करवा सकते हैं, ठीक है। थ्री ए, ठीक है, अब तक हमने कितना थ्री किया था, क्योंकि फर्स्ट में रूल था, सेकंड में एविक्शन, थर्ड में रिकवरी पोजेशन, थ्री ए है। अब कह रहा है नॉन रेसिडेंशियल बिल्डिंग, ठीक है, नॉन रेसिडेंशियल बिल्डिंग के केस में जो लैंडलॉर्ड है, जो रिटायर या डिस्चार्ज हो चुका है आर्म्ड फोर्सेस से, या उसका कोई माइनर सन है, ठीक है, माइनर सन है उसकी डेथ पे, ठीक है, किसकी, लैंडलॉर्ड की डेथ पे, तो अब वहाँ पे उनको पर्सनल यूज़ के लिए चाहिए तो तीन साल के अंदर अंदर, यानी कि तीन साल कौन सा, रिटायरमेंट या डिस्चार्ज लिया वो, और आपकी डेथ हो गई है तो कौन होगा, सन, सन डिमांड करेगा कब, जब वो अठारह का हो जाएगा, ठीक है। इसलिए तीन कंडीशन ले ली हैं इसमें, एक बार दोबारा बता देती हूँ। नॉन रेसिडेंशियल बिल्डिंग आपने किराए पे दी थी, अब आपको पोजेशन चाहिए, लैंडलॉर्ड जो है रिटायर हो रहा है, डिस्चार्ज हो जाता है आर्म्ड फोर्सेस से, उसके तीन साल के अंदर अंदर वो अप्लाई करेगा पोजेशन के लिए। और अगर माइनर सन था और लैंडलॉर्ड की डेथ हो गई तो वो माइनर सन जब मेजर हो जाएगा, अठारह साल का हो जाएगा, तब अप्लाई कर सकता है, ठीक है। थ्री ए में ये है, ये बाद में ऐड किया गया था। प्रोवाइडेड आगे है where the landlord has obtain possession of a non residential building, non residential का पढ़ रहे हैं ना थ्री ए में। अब लैंडलॉर्ड ने ऑब्टेन्ड किया है इसका पोजेशन अंडर दिस सबसेक्शन, तो he shall not be entitled to apply again for the same possession. देखो ये अभी हमने जब सेकंड का प्रोवाइजो किया था, बी का, सी का सॉरी, उसमें भी ये बात थी है ना, रेसिडेंशियल का था, लेकिन वो यहाँ नॉन रेसिडेंशियल में भी बात बोल दी कि दोबारा उसी क्लास की बिल्डिंग के लिए आप दोबारा एंटाइटल्ड नहीं हैं पोजेशन के लिए, ठीक है। फोर्थ में फिर देखिए सबसेक्शन फोर्थ में क्या कह रहा है, कंट्रोलर जो है अगर सेटिस्फाई होता है कि जो लैंडलॉर्ड का क्लेम है वो मेलाफाइड नहीं है, गुड फेथ में है, तो वो ऑर्डर करेगा टीनेंट को कि लैंडलॉर्ड को जो है पोजेशन दे दिया जाए, ठीक है, ऑर्डर के रिगार्डिंग है मेनली। और अगर उसे लगता है भाई बोनाफाइड नहीं है, मेलाफाइड है, तो वो रिजेक्ट भी कर सकता है कि कौन एप्लीकेशन किसने डाली थी, लैंडलॉर्ड ने। Provided that controller may give the tenant a reasonable time, ठीक है, और ये दोबारा रिपीट हो रही है, रीजनेबल टाइम तीन महीने का है, टीनेंट को कह सकता है भाई इसका पोजेशन आप इसको दे दे, तीन महीने का मैं आपको टाइम देता हूँ। फिफ्थ सबसेक्शन में कहता है कि आप एप्लीकेशन डला था आर्म्ड फोर्सेस के लिए थ्री के ए के फाइव में करके आए थे ना, उसका डिस्पोजल पीरियड बता रहा है कितने का है, एक महीने के अंदर अंदर आपको एप्लीकेशन जो है डिस्पोज करनी है। और आगे कहता है if the claim of the landlord is accepted the controller shall make an order directing the tenant, tenant को कहेगा कि पंद्रह दिन के अंदर अंदर ऑर्डर से पंद्रह दिन के अंदर अंदर आप पोजेशन लैंडलॉर्ड को दे दें। सिक्स सबसेक्शन में फिर कहता है वेयर अ लैंडलॉर्ड, ठीक है, जिस लैंडलॉर्ड ने पोजेशन ऑब्टेन्ड किया है बिल्डिंग रेंटेड लैंड का, बिल्डिंग में दोनों आ गई रेसिडेंशियल नॉन रेसिडेंशियल, ठीक है, किस किस में देखो थ्री के ए में फर्स्ट पार्ट में, बी में, ये ऊपर आप अभी मैंने आपको बताए हैं सारी चीज़ें, ए बी रेंटेड लैंड में और ये सब कुछ पढ़ लेना। तो उसमें कहता है इन सेक्शन के तहत अगर आपने ऑब्टेन्ड किया है पोजेशन और वो उसकी फैमिली ऑक्यूपाई उसमें नहीं रहती है रेसिडेंशियल बिल्डिंग में, या फिर पोजेशन ऑब्टेन्ड किया है थ्री के ए के टू में यानी कि सन के लिए और उसका सन ऑक्यूपाई नहीं करता है, ठीक है, ये सारी चीज़ें ले दी। पहले रेसिडेंशियल में था ना फर्स्ट, ये सेकंड में सन का था, तो सन भी नहीं पोजेशन में रहता रह, आ, मतलब ले रहा है, प्रैक्टिस स्टार्ट नहीं की है। कब तक? बारह महीने तक from obtaining possession time period बता दिया बारह महीने तक, ठीक है। और थ्री ए में, और अगर पोजेशन थ्री ए, थ्री में क्या पड़ा, नॉन रेसिडेंशियल का, अगर तीन साल तक पर्सनल यूज वहां पे नहीं किया है तो ये दो टाइम पीरियड हो गई, याद रखना। बारह महीने का किन सेक्शन में और थ्री ए में कितना लिया, तीन साल का नहीं करते हैं उस बिल्डिंग में। और फिर उसके बाद कहा है और where a landlord who has obtained possession of a building under तीन के सी में, ठीक है, तीन के सी में क्या था, बिल्डिंग या रेंटेड लैंड था और इम्प्रूवमेंट वगैरह करवाना था, ठीक है, लोकल अथॉरिटी या स्टेट गवर्नमेंट ने कहा था कि अनसेफ वगैरह है, ठीक है, और इम्प्रूवमेंट वगैरह करवाना था।
तो उसमें puts that building to any use या फिर लेट आउट कर दिया किसी दूसरे टीनेंट को, जो एविक्ट करा था ना, इम्प्रूवमेंट तो करवाई नहीं, उस ग्राउंड पे तो ले लिया लेकिन इम्प्रूवमेंट कुछ करवाई नहीं और किसी और टेनेंट को उठा के दे दिया कि भाई तू रह ले यहाँ पे, तेरे को ऐसे ऐसे किराए पे चढ़ा देते हैं, ठीक है। ये हो गया। तो देखो क्या कह रहा है, for an order directing the that the possession of such building और rented land shall be restored to him. किसको? जो टेनेंट निकाला था ना उसी को, को ये कंट्रोलर ऑर्डर देगा कि ये कौन रहेगा, टीनेंट। तो ये सभी ग्राउंड हैं, इन पे टीनेंट को वापस क्या मिल जाएगा, वहाँ पे पोजेशन मिल जाएगा, रिपोजेशन हो जाएगा। तो कई ग्राउंड्स हो गए, ये थोड़े ध्यान रखना, मैं आपको ब्रॉडली बता देती हूँ। आर्म्ड फोर्सेस में था, रेसिडेंशियल में था ना कि खुद के यूज़ के लिए चाहिए, तो फैमिली मेम्बर ने किसी ने यूज़ नहीं किया। सेकंड में था कि सन को चाहिए, उसे प्रैक्टिस करनी है, वो भी नहीं आया, टाइम दे दिया बारह महीने का इनमें। थ्री ए में नॉन रेसिडेंशियल बिल्डिंग का था, उसमें तीन साल का टाइम दे दिया, है ना। और उसके बाद इम्प्रूवमेंट और उसका लिया, सी में जो था हमने पढ़ा, टू के सी में, है ना, थ्री के सी में, सॉरी थ्री के सी में कि भाई इसको ऐसे ऐसे चाहिए, इम्प्रूवमेंट वगैरह करवाना है, स्टेट गवर्नमेंट या अथॉरिटी ने बोला है। अब आपने कुछ इम्प्रूवमेंट नहीं कराया, दूसरे को दे दिया। इन सभी कंडीशन में टीनेंट को दोबारा पोजेशन मिल जाएगा, ठीक है। और लास्ट सबसेक्शन है सेवेंथ की कंट्रोलर को अगर लगता है जो एप्लीकेशन लैंडलॉर्ड ने डाली है वो फ्रिवलस या वेक्सेशियस है, तो पाँच सौ रुपये का जुर्माना हो जाएगा कि वो किसको देगा, टीनेंट को, ठीक है। तो ये सात हो गए। देखो डिमार्केट कर लेना अलग अलग कि तेरह के दो में, एक में रूल है, दो में एविक्शन है, तीन में क्या है, ए बी सी है, थ्री ए नया अमेंड हुआ है। ये प्रॉपर मैं कहूँगी कि प्रॉपर सब सेक्शन सब क्लोज भी आपको पता होना चाहिए थर्टीन का, ठीक है। एक बन जाएगा इसमें क्वेश्चन, तो अच्छी तरह कीजिएगा। थर्टीन कंप्लीट हो चुका है, इंपॉर्टेंट था हमारे लिए। उसके बाद देखो थर्टीन ए, थर्टीन ए देखिए 1986 में ऐड हुआ है, ये भी आपको पता होना चाहिए। Special procedure for disposal of application in certain cases, ठीक है, प्रोसीजर बताया है एप्लीकेशन को कैसे डिस्पोज करना है। तो यहाँ पे है फर्स्ट सबसेक्शन, इसमें भी ग्यारह सबसेक्शन है, देखिए जल्दी जल्दी करते हैं। फर्स्ट सबसेक्शन में कहता है जहाँ पे एप्लीकेशन लैंडलॉर्ड ने बनाई है कि वो है या था आर्म्ड फोर्सेस में, तो वो कब एप्लीकेशन बनाएगा, एक साल रिटायरमेंट से, या तब तक अगर एक्ट नहीं आया था तो एक्ट आया उसके एक साल के अंदर अंदर वो क्या करेगा, एप्लीकेशन डालेगा, ठीक है। किस ग्राउंड पे, तेरह के जो तीन के ए के वन में हम करके आए हैं कि खुद के यूज़ के लिए चाहिए, तो same shall be dealt with accordingly, जो भी सब सेक्शन का प्रोविजन है आगे उसमें पढ़ेंगे।
मतलब जो भी ये समन वगैरह डालेगा, अपील रिवीजन पीरियड इंक्वायरी, वो कह रहा है वो अप्लाई होंगे। प्रोवाइडेड कहता है that in a case of a death, यानी कि लैंडलॉर्ड की मानो डेथ हो गई, अब उसकी विडो है, मान लो विडो की भी डेथ हो गई, तो उसके बच्चे, उसके ग्रैंड चिल्ड्रन या फिर विडो और डॉटर इन लॉ है, बहू है, वो भी विडो है, जो डिपेंड है उन पे, वो एप्लीकेशन कंट्रोलर को कैसे कैसे डालेंगी, तीन चीज़ें ली हैं। डेथ हो जाती है लैंडलॉर्ड की बिफोर द कमेंसमेंट ऑफ 1988 वाला अमेंडमेंट एक्ट, तो इसके एक साल के अंदर अंदर। और बी में है in the case of death of such landlord after such commencement but before the date of retirement, ठीक है। अगर डेथ हो जाती है लैंडलॉर्ड की इस कमेंसमेंट एक्ट के बाद, लेकिन किसके रिटायरमेंट और डिस्चार्ज से पहले ही वो मर जाता है, तो इस डेथ के एक साल के अंदर अंदर एप्लीकेशन डलेगी। अब डेथ हो गई है लैंडलॉर्ड की कमेंसमेंट यानी कि इस एक्ट के बाद और रिटायरमेंट डिस्चार्ज की भी डेट के बाद, तो रिटायरमेंट डिस्चार्ज की एक साल के अंदर अंदर डलेगी। तीनों थोड़ा सा ये ध्यान रखना। And on the date of such application the right to recover the possession किसका, रेसिडेंशियल बिल्डिंग का। वन में यही करके आए थे ना, ऊपर लिख दिया तेरह के ए के वन में, ठीक है, तो रेसिडेंशियल बिल्डिंग का ही था, उसमें वो पोजेशन रिकवर करवा सकते हैं। वन ए में देखिए ये कहता है where an application is made by landlord, ठीक है, लैंडलॉर्ड ने एप्लीकेशन डाला है, जो एम्प्लॉय है इज या फिर है या फिर था गवर्नमेंट का एम्प्लॉय, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में या हरियाणा में या किसी और स्टेट में, तो वो भी जो ग्राउंड कौन सा है तेरह के तीन का ए का वन, वही रेसिडेंशियल बिल्डिंग का, तो ये सेक्शन में जो प्रोसीजर लिखा है वही अप्लाई होगा। इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है तेरह, जो होगा मैं आपको बता दूंगी। कंट्रोलर फिर उसके बाद सेकंड में लिखा है सिंपल ये कि कंट्रोलर जो है फिर सम्मन इशू करता है फर्स्ट में जो एप्लीकेशन डली है, फर्स्ट में हम ऊपर पढ़ के आए हैं उनके अकॉर्डिंगली। थर्ड के ए में कहता है controller shall in addition to and simul, अब ये सम्मन की बात कर रहा है, या तो सम्मन के साथ या फिर साइमल्टेनियसली, ठीक है। तो क्या करेगा, सम्मन भेजेगा किससे, रजिस्टर्ड पोस्ट या फिर उसको एड्रेस करेगा टीनेंट को खुद, उसका कोई एजेंट जो है, ठीक है। या फिर सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं ऐसा नहीं हो पा रहा है तो वो वहाँ का कोई न्यूज़पेपर है उसमें भी सम्मन के रिगार्डिंग जो है सर्कुलेट करवा देगा, जहाँ कौन सा न्यूज़पेपर जहाँ पे वो रहता है, बिजनेस वगैरह करता है, ये सब। बी में है अक्नॉलेजमेंट जो है साइन करेगा कौन, जो भेजा है ना उनके पास, वो साइन करेगा कौन, टीनेंट या फिर उसका एजेंट, ठीक है। और वापस किसके पास आएगा, कंट्रोलर के पास। और सम्मन में फिर इंडोर्समेंट हो जाएगी कि इस तरह से इफेक्ट डिलीवरी का हो चुका है, यानी कि सम्मन भेजा जा चुका है। वही आ, हम पढ़ के आए थे ना ऑर्डर फाइव में सम्मन के बारे में, सीपीसी में तकरीबन वैसा ही है ये। फोर्थ में फिर कहता है the tenant on whom the summons is duly served, जिस टीनेंट पे सर्व हुआ है ये जो भी सम्मन वगैरह, चाहे ऑर्डिनरी वे में कोई एजेंट वगैरह वहाँ पे जाकर दिया है या फिर रजिस्टर्ड पोस्ट से हुआ है, shall not contest the eviction की प्रेयर को, जो एविक्शन है मेनली ये सुनिएगा, एविक्टेड का जो ग्राउंड है उसको कंटेस्ट नहीं करेगा जब तक वो एफिडेविट नहीं डालता, ऑब्टेन नहीं करता लीव कि भाई मुझे ये केस लड़ना है, आगे मुझे अपनी चीज़ें रखनी है, ठीक है। ये चीज़ मेनली बताई है फोर्थ में। और क्यों अपनी एप्लीकेशन में तो यही लिखेगा जो इसने ग्राउंड दिए हैं लैंडलॉर्ड ने वो जस्टिफाई नहीं करते। फिफ्थ में फिर कहता है कंट्रोलर टीनेंट को कहेगा कि ठीक है जो आपकी लीव है उसको हम परमिशन देते हैं कि आगे अगर बढ़े, तो ये कब होगा, कंट्रोलर को जब एफिडेविट देगा टीनेंट तो उसमें डिस्क्लोज करते हैं ऐसा कुछ कि भाई वो एंटाइटल्ड है इस चीज़ को लेके और जो लैंडलॉर्ड है वो डिसएंटाइटल्ड है ऐसा ऑर्डर लेने के लिए, तो वो सब कुछ हो जाएगा। किस ग्राउंड में कहा है, स्पेशली ग्राउंड लिखा है तीन के ए के फर्स्ट में रेसिडेंशियल वाला है ये। सिक्स्थ में है where leave is granted to the tenant to contest, यानी कि अब लीव जो है सिक्स्थ में ग्रांट कर दी है, फिफ्थ में नहीं सिक्स्थ में ग्रांट कर दी है। फिर क्या स्टार्ट, हियरिंग एप्लीकेशन वगैरह, हियरिंग की एप्लीकेशन चालू हो जाएगी, ठीक है। सेवन्थ में होगी इंक्वायरी, ठीक है, ब्रॉडली मैं सारा नहीं पढ़ रही हूँ, इंक्वायरी वगैरह होगी। और कह रहा है अपील नहीं होगी किसमें, ये मत सोचना किसी में भी अपील, पर्टिकुलर एक चीज़ लिखी है, नो अपील और second appeal shall lie against an order for the recovery of possession of any residential building made by the controller in accordance with the procedure specified, यानी कि रेसिडेंशियल बिल्डिंग की रिकवरी पोजेशन की करवाई थी उसमें अपील सेकंड अपील नहीं है। प्रोवाइडेड आगे कहता है हाई कोर्ट सेटिस्फाई होता है तो वो बुला सकता है, सारे जो कॉल वगैरह जो भी रिकॉर्ड्स वगैरह हैं उन्हें बुला सकता है। प्रोवाइजो ये कहता है, ऊपर क्योंकि लिख दिया अपील सेकंड अपील नहीं है, लेकिन हाई कोर्ट को कुछ पावर भी दे दी। सेटिस्फाई होता है ऑर्डर से तो वो फिर क्या रिकॉर्ड वगैरह अपने पास बुला सकता है और ऑर्डर पास कर सकता है। नाइन्थ में रिवीजन के बारे में लिखा है, हाई कोर्ट जो सीपीसी के रूल्स हैं उन्हें फॉलो करते हुए रिवीजन करवा सकते हैं। टेंथ में लिखा है सेव एज अदरवाइज प्रोवाइडेड, जो भी सेक्शन में कहा गया है, प्रोसीजर जो है एप्लीकेशन डिस्पोज करने का वो सेम कंट्रोलर के पास जो पावर होगी रहेगी एप्लीकेशन को डिस्पोज करने की, नॉट सो इम्पोर्टेंट। इलेवन में फिर कहा है provisions of the section और any rule made thereunder shall have effect.
Inconsistent therewith contained elsewhere in this act or in any other law for the time being in force. तो जो भी प्रोविजन है इस सेक्शन के वो इफेक्ट में आ जाएंगे, लेकिन वो इनकंसिस्टेंट नहीं होने चाहिए इस एक्ट के तहत या कहीं और। सिंपली कोई एज सच कोई इंपॉर्टेंट बात नहीं आई है। थर्टींथ के ए में जो वो ए बी सी थे वो ध्यान रख लेना कि रिटायरमेंट से पहले फिर मेनली एक साल के अंदर अंदर ही होता है, ये वो टाइम पीरियड याद रखना। फिर है फोर्टीन, सेक्शन फोर्टीन कहता है डिसीजन जो भी दिया जाएगा वो फाइनल होगा, रीओपन नहीं होगा। कौन सा देखो, कंट्रोलर जहां पे समरली रिजेक्ट कर देता है एप्लीकेशन तेरह के दो या तेरह के तीन में, कौन सी वाली थी तेरह के दो तीन, दो की इविक्शन, तीन की रिकवरी पोजेशन की, उन सभी की जो भी एप्लीकेशन है वो समरली रिजेक्ट अगर करता है तो फिर उसको फाइनल डिसाइडेड डिसीजन माना जाएगा, तेरह दो और तेरह तीन। पंद्रह में बात करता है अपीलेट और रिविजनल अथॉरिटी की, पंद्रह एक से लेके पाँच तक चलेगा अपीलेट में, पंद्रह का छः करता है रिवीजन में, पीटी में आ सकता है। रिवीजन कहाँ पे है प्रॉपर, पंद्रह के छः में, फिफ्टींथ के सब सेक्शन सिक्स्थ में है। तो फर्स्ट में कहता है स्टेट गवर्नमेंट जनरल या स्पेशल ऑर्डर देके नोटिफाई करवा सकता है कौन कौन अथॉरिटी होगी जो अपीलेट अथॉरिटी मानी जाएगी किस केसेस के लिए, ठीक है। और जो भी टाइम पीरियड लिखा है सेकंड में, जो भी पर्सन है अपील करवाना चाहता है तीस दिन का टाइम दिया है, तीस दिन के अंदर अंदर जो भी ऑर्डर होगा उससे अपीलेट अथॉरिटी के पास एप्लीकेशन डाल सकता है। फिर उसके बाद है थर्ड में कहा है जब अपीलेट अथॉरिटी ये बात, ये मैटर सुनेगी तो वो जो दूसरी प्रोसीडिंग्स चल रही हैं एविक्शन की वगैरह की वो रुकवा देगी, कोई भी फर्दर प्रोसीडिंग जो है वो रुकवा देगी। फोर्थ में कहता है appellate, sorry, appellate authority decide करेगी अपील सारे जो रिकॉर्ड वगैरह बुला के कि क्या क्या किस तरह से सुना गया है, क्या अपॉर्चुनिटी दी गई है, ठीक है। और जो भी पार्टी है उसको सुनेगी, अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हियर्ड अगर ज़रूरी है इंक्वायरी भी बिठा सकती है थ्रू द कंट्रोलर। फिफ्थ में फिर कहा है डिसीजन जो भी फिर अपीलेट अथॉरिटी लेगी वो फाइनल होगा और फिर उसको किसी कोर्ट में आप क्वेश्चन नहीं उठा सकते उनके ऑर्डर पे। सिक्स्थ में मैंने आपको बोला रिवीजन का वो है तो सेम वही है जो हम सीपीसी में पढ़ते हैं। एक सौ पंद्रह में high court as revisional authority may at any time खुद या फिर ये ध्यान रखना एप्लीकेशन या तो पार्टी डाले या खुद, टाइम पीरियड याद रखना नाइन्टी डेज़ का है, बुला सकती है रिकॉर्ड्स वगैरह को, नाइन्टी डेज़ याद रखना और एप्लीकेशन खुद हाई कोर्ट या फिर एग्रीव्ड पार्टी डाल सकती हैं रिवीजन के लिए, ठीक है। सिक्स फिफ्टीन हो गया ना हमारा।
उसके बाद देखो हमारा सेक्शन नंबर है सिक्सटीन। सेक्शन सिक्सटीन कहता है power to summon enforce attendance of witnesses. हम पहले पढ़ के आए हैं ये, है ना, अलग से सेक्शन बना दिया। ये कहा सीपीसी में जो पावर है समन वगैरह की वो सभी यहीं पे अप्लाई होंगी, तो समन के उससे याद रखना सिक्सटीन। सेक्शन सेवनटीन है costs, compensation and the costs of an incident to proceeding before the controller. Controller के आगे जो भी प्रोसीडिंग्स अपेलेट अथॉरिटी रिविजनल अथॉरिटी के आगे हो रही हैं, shall be in the discretion of the controller. The appellate authority या फिर जो रिविजनल अथॉरिटी है वो डिटरमाइन करेगी कि कौन जो है नेसेसरी कॉस्ट जो पे करेगा, ठीक है, वो बताएँगी कौन कौन, कंट्रोलर, अपीलेट और रिविजनल अथॉरिटी। सेकंड में फिर कहता है कि कंट्रोलर, अपीलेट और रिविजनल अथॉरिटी अगर कॉस्ट नहीं कहती हैं कि कॉस्ट कौन देगा तो वहाँ पे वो रीज़न देंगी कि भाई कौन पार्टी नहीं देगी, यानी कि होता क्या है, हारने वाली पार्टी देती है, है ना। तो यहाँ पे अगर ये इवेंट फॉलो इसलिए बोला है cost shall not follow the event, यानी कि अगर वो नहीं हारने वाली दे रही है तो फिर अपीलेट रिविजनल रीजंस लिखेंगे वहाँ पे, ठीक है। सेक्शन एटीन कहता है एग्जीक्यूशन ऑफ ऑर्डर, ये इंपॉर्टेंट है। तो ये देखो जो भी ऑर्डर होगा इस एक्ट में सिविल कोर्ट एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। और इस तरह से जैसे कोर्ट ने यानी कि डिक्री या ऑर्डर दिया हो, दिया तो कंट्रोलर ने है, लेकिन क्या मानेगी कि डिक्री और ऑर्डर यहाँ कोर्ट ने दी है, उसी तरह से उसे एग्जीक्यूट करेगी कौन, civil court. Explanation very important, mark कर लेना। जुरिस्डिक्शन कैसे डिसाइड करेंगे, एक साल का जो रेंट होगा जितना भी उस हिसाब से जुरिस्डिक्शन को बताएँगे कितनी जुरिस्डिक्शन है, ठीक है। सेक्शन नाइनटीन है institution and disposal of application, जहाँ पे सेम प्लेस पे एक से ज़्यादा कंट्रोलर हैं तो कैसे डिसाइड करेंगे, तो application shall be made to the controller जो ऑथराइज्ड है, किससे, अपीलेट अथॉरिटी जो है वहाँ पे जिसको ऑथराइज्ड करती है कंट्रोलर को, वही डील करेगा उस एप्लीकेशन की। सेकंड में कहता है such controller shall either keep the application on his file और make over the same to other controller, ठीक है, दूसरे को भी भेज सकता है डिस्पोजल के लिए। सेक्शन uh, ट्वेंटी है फिर पावर टू ट्रांसफर प्रोसीडिंग्स, तो हाई कोर्ट करता है, ये याद रखना, हाई कोर्ट में on an application made to it या फिर वैसे ऑर्डर करेगा ट्रांसफ़र, और अदरवाइज मतलब एप्लीकेशन पार्टी ने डाली तो बाय ऑर्डर ट्रांसफ़र कर सकता है किसी प्रोसीडिंग्स को जो उसके पास पेंडिंग, जो पेंडिंग है किसी अथॉरिटी के पास, दूसरी अथॉरिटी अपीलेट अथॉरिटी के पास भी जो ट्रांसफ़र कर सकता है।
सेकंड में कहता है an appellate appellate authority may on an application made to it or otherwise by order transfer any proceedings pending before any controller. ठीक है, अब अपीलेट अथॉरिटी किसकी सुनेगी, किसको ट्रांसफर करवाएगी? कंट्रोलर के। ठीक है, यानी कि दो चीज़ें याद रखना, कंट्रोलर का ट्रांसफर करवाना है दूसरे कंट्रोलर से, कौन करेगी? अपीलेट अथॉरिटी। अपीलेट अथॉरिटी से दूसरी अपीलेट अथॉरिटी पे करवाना है तो कौन करेगा? हाई कोर्ट। बस दो बातें याद रखना। उसके बाद है सेक्शन ट्वेंटी ए, ठीक है, ये ऐड हुआ है 1974 में। Transfer of proceeding and filing of appeals and revisions against order of subordinate and district जजेस। ठीक है, देखो क्या कह रहा है एबीसी में। ए में कहता है जो भी प्रोसीडिंग पेंडिंग है एसडीओ के सामने, जो अपॉइंट किया गया है कंट्रोलर के फंक्शन के लिए, मान लें एसडीओ को ही अपॉइंट किया गया था, तो वो ट्रांसफ़र होगी to the subordinate जजेस from the date of their appointment to perform the function of controller. ठीक है, यानी कि एसडीओ को चुन सकते हैं वहाँ पे, और अपील है एसडीओ से जो परफॉर्म करने के लिए चुना गया है, कहाँ पे होगी? डिस्ट्रिक्ट जज के पास। ठीक है, कोई भी अपील होगी एसडीओ वाली, जो कंट्रोलर का काम वहाँ पे कर रहा है, उसकी अपील कहाँ पे जाएगी? डिस्ट्रिक्ट जज के पास जाएगी। और रिवीजन तो होता ही हाई कोर्ट के पास है। सी में कहता है if any appeal from the order of SDO appointed to perform the function of the controller has been filed within the deputy commissioner. क्या कह रहा है देखो, अपील जो है एसडीओ के ऑर्डर से हो रही है, कहाँ होगी? डिप्टी कमिश्नर, जो कन्फर किया गया है पावर ऑफ अपीलेट अथॉरिटी। यानी कि अपीलेट अथॉरिटी ज़रूरी नहीं कोई कोर्ट ही हो, यहाँ पे डिप्टी कमिश्नर के पास भी अपील जाएगी एसडीओ के ऑर्डर से, जो कंट्रोलर अपॉइंट किया है उसकी कहाँ जाएगी? डिप्टी कमिश्नर के पास। विद द पावर्स, तो उसको क्या माना जाएगा? अपीलेट अथॉरिटी। और if any revision from the order, और रिवीजन करवाना है डिप्टी कमिश्नर से तो कहाँ जाएगा? अगेन हाई कोर्ट। ठीक है, डिस्ट्रिक्ट जज के पास भी जा सकता है और हाई कोर्ट के पास, किससे? कमिश्नर से। ठीक है, तो ये ध्यान रखना। सेकंड में फिर कहता है प्रोसीडिंग जो ट्रांसफ़र की गई है ऊपर, तो वो डिस्पोज की जाएंगी डिस्ट्रिक्ट जज और हाई कोर्ट के एस, इस तरह से जैसे उनके पास सीधा ओरिजिनली जो प्रोसीडिंग है उन्हीं के आगे आई हैं, उन्हीं के पास आई हैं। ठीक है, सेक्शन 21 है landlord and tenant to furnish particulars. Her landlord और टेनेंट जो है बिल्डिंग या रेंटेड लैंड का, वो बाउंड होगा कंट्रोलर के पास कुछ पर्टिकुलर्स रखने के लिए जो प्रिस्क्राइब किए गए हैं उनको बताना होगा। Section 22 very important for prelim, penalties हैं देखो 8 के 2, 10 के 1, 11, 21।
सेक्शन एट का टू, सबसेक्शन टू, टेन का सबसेक्शन वन, इलेवन एंड ट्वेंटी वन, इनमें वन थाउजेंड रुपीज़ का फ़ाइन लगता है। क्या क्या है? एट के टू में पड़ा टैक्स से रिलेटेड, ठीक है, ज़्यादा ही टैक्स वगैरह वसूल करता है लैंडलॉर्ड। टेन के वन में एमिनिटीज़, एमिनिटीज़ से रिलेटेड है, आप एक बार देख लेना, एमिनिटीज़ नहीं प्रोवाइड करता है तो। इलेवन में है फिर कन्वर्ज करता है रेसिडेंशियल से नॉन रेसिडेंशियल बिल्डिंग में विदाउट परमिशन ऑफ कंट्रोलर, ग्यारह में वो है और इक्कीस में ऊपर हमने पर्टिकुलर पढ़े, इन केसेस में एक हज़ार रुपये का फ़ाइन लिया जाएगा। और सेकंड मैंने आपको बताया था फेयर रेंट अगर ज़्यादा लेता है, उस फेयर रेंट से ज़्यादा अगर लेता है तो दो साल की इम्प्रीजनमेंट हो सकती है लैंडलॉर्ड को। तो सेकंड में ये है। और किसमें पढ़ा था हमने? छः के ए में, सिक्स के ए में उसको प्रोविजन को कंट्राविन करता है तो दो साल की सज़ा। एक्सेस ऑफ फेयर रेंट की बात कर रहा है सिक्स का ए। थर्ड फिर है no no court shall take cognizance of an offence under this section except upon a complaint in writing, ठीक है, कोई कॉग्निजेंस नहीं ले सकता, राइटिंग में आपको कंप्लेंट डालनी पड़ेगी कंट्रोलर की सैंक्शन के साथ, या फिर जो कंट्रोलर है उसके जो भी वो बनाता है रिपोर्ट राइटिंग में डाली जाएगी। फिर सेक्शन ट्वेंटी थ्री है पावर टू मेक रूल, तो कौन बनाएगी? स्टेट गवर्नमेंट, इतना ही इंपॉर्टेंट है। और सेक्शन चौबीस पच्चीस है रिपील से भी नॉट सो इम्पोर्टेंट, सॉरी चौबीस ही है, पच्चीस नहीं है, ध्यान रखना, ट्वेंटी फोर हैं टोटल सेक्शन। शेड्यूल में फिर टू एच से रिलेटेड हैं, जो ये बताया था ना हेयर होते हैं उसके साथ रह रहे थे, तो ये सभी two H, son, daughter, widow, father, एक बार वैसे देख लेना, नॉट सो इम्पोर्टेंट, ठीक है। तो ये इसी के साथ हमारा कंप्लीट हो जाता है Haryana urban act with section twenty four and one schedule. तो आई होप गाइज आपको समझ में आया होगा, समझ में आया है तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.